सो, आज का हमारा टॉपिक है managing MySQL 8 database using MySQL Workbench. तो जनरली क्या होता है, हम जब MySQL install करते हैं CentOS 7 पे तो हमें एक कमांड लाइन कंसोल मिलता है उसको मैनेज करने के लिए। तो हम उसमें MySQL Workbench install करके उसको GUI console के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। तो हमने प्रीवियस ट्यूटोरियल में उसको इंस्टॉल कर लिया था, तो इसमें सीखेंगे कि उसको कैसे मैनेज कर पाएँ। तो मेरा ये देखिए MySQL database run हो रहा है। तो जब मैंने MySQL database install किया था, एक टेम्परेरी पासवर्ड जनरेट हुआ था जो कि इस var log mysql d dot log file में स्टोर्ड है। तो देखिए ये मेरा टेम्परेरी पासवर्ड है। अभी इस टेम्परेरी पासवर्ड को यूज़ करके हम एक नया पासवर्ड सेट करेंगे। तो इसके लिए हमारा कमांड होगा ये, ठीक है। तो चलिए अभी ये पासवर्ड ऊपर जो है डिस्प्ले हो रहा है ना, वही पासवर्ड दे देते हैं। जब पासवर्ड देने के बाद वो क्या बोलेगा कि ये पासवर्ड अभी एक्सपायर हो चुका है और नया पासवर्ड देने के लिए प्रॉम्प्ट करेगा। सो यहाँ पे हमें अभी क्या करना है, नया एक पासवर्ड देना है। हाँ, याद रखना है यहाँ पे कॉम्प्लेक्स पासवर्ड ही देना है और इसको उसी पासवर्ड को रीटाइप कर दीजिए। तो ये पासवर्ड सेट हो गया। अभी ये पूछ रहा है कि आप जो सिस्टम का root password, login password change करोगे क्या? नहीं, यहाँ पे नो है, तो हम कुछ भी नो लिख सकते हैं या कुछ भी कैरेक्टर, तो मैं एच करके एंटर कर देता हूँ। तो ये हो गया। इसके बाद पूछ रहा है कुछ एनोनिमस यूजर्स हैं, उनको डिलीट करना चाहते हैं, हाँ रिमूव कर दीजिए, अच्छा है। उसके बाद disallow root login remotely, yes. ये सबसे क्या होगा, सिक्योर होगा MySQL database. और अभी क्या है, रीलोडिंग द प्रिविलेजेस, ठीक है, अभी फाइन। नाउ ये हमने पासवर्ड रीसेट सक्सेसफुली कर लिया है। तो जाके जांच कर लेते हैं। तो जैसा मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था, MySQL Workbench open करते हैं और ये double three zero six port पे एक्सेस होता है। तो ये नया पासवर्ड अभी डाल देते हैं, ठीक है। मतलब आपका जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुली असाइन हो गया है। तो ये है हमारा स्कीमा, ये टेबल्स है, ठीक है। तो इस तरह से हम MySQL Workbench में इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं कमांड लाइन पे, और कमांड लाइन पे जाके हम पहले क्या करने जा रहे हैं, ये जो हमने सब सेटअप किया है ना, इसको कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस किया, तो एक बार अच्छा है कि हम जो MySQL D service है उसको रिस्टार्ट कर देते हैं।
और अभी इसके बाद इसको एनेबल भी कर देंगे सो that जब भी सिस्टम रिस्टार्ट होगा ये अपने आप रिस्टार्ट हो जाएगा, MySQL D service भी अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। चलिए हो गया। अभी हम MySQL, अ, जो है उसके अंदर लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए कमांड हो गया ये, तो आप रूट यूजर के हिसाब से लॉगिन करेंगे और जो पासवर्ड हमने प्रीवियस, अ, प्रीवियसली जो अभी असाइन किया है वही पासवर्ड देना होगा, ठीक है। तो ये पासवर्ड है, ओके। तो MySQL prompt आ गया मेरा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर, अ, अभी जैसे हमने, अ, MySQL Workbench में देखा था, अगर मैं यहाँ पे, अ, कमांड इशू करूँ शो डाटाबेसेस, तो मुझे अभी यहाँ पे दिखेगा क्या-क्या डाटाबेसेस प्रेजेंटली है। तो हमारे पास ये, ये डाटाबेस करेंटली है। तो हम अभी क्या करने जा रहे हैं कि एक नया डाटाबेस पहले बनाएंगे। तो ये फिर से हम जाएंगे MySQL Workbench में, ठीक है। और ये वाला हो गया आइकॉन, यहाँ पे क्लिक करते ही ये पूछेगा एक नाम देने के लिए, तो जाके नाम दे देते हैं, ओके यस। तो ये बस बन गया, राइट। और इसको भी कमांड लाइन में जाके एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। अभी देखिए YOUNGLINUX जो है वो डाट वो डाटाबेस ऐड हो गया है। अभी यहाँ पे भी जाके देख लेते हैं, हाँ है, एक डाटाबेस क्रिएट हो गया है। तो अभी टेबल्स है, टेबल्स तो अभी खाली है क्योंकि डाटाबेस में कोई टेबल हमने ऐड नहीं किया, तो एक टेबल ऐड करते हैं। तो टेबल का नाम EMP दे देते हैं, तो ये हो गया EMP table. और EMP ID करके एक कॉलम बना लेते हैं, और ये है टेबल का हमारा ये प्राइमरी की बना लेते हैं, और ये not null रहेगा। और एक नेम कॉलम रखते हैं, इसका टाइप हो जाएगा varchar और सैलरी। सो तीन कॉलम ही रखते हैं, और इस स्पेसिफिकेशन के साथ EMP table बन जाएगा अप्लाई करते ही, राइट, ओके ठीक। सो ये हमारा अभी EMP table जो है बन गया है। इसको यहाँ से हम वेरीफाई करेंगे। इसके लिए पहले तो YOUNGLINUX database से कनेक्ट करना होगा, तो कमांड हो गया ये यूज YOUNGLINUX, इससे कनेक्ट हो गया। अभी इसके अंदर शो टेबल्स करेंगे तो दिखा देगा कि इसके अंदर क्या-क्या टेबल्स हैं। तो देखिए यहाँ पे EMP नाम का टेबल बन गया है। अभी क्या काम है, EMP table के अंदर डेटा इंसर्ट करेंगे। तो चलते हैं, इस आइकॉन को क्लिक करते हैं। अभी नीचे देखिए ग्रिड व्यू में दिखा रहा है, आपको बस डेटा डालना है। तो जिस तरह से आपने डाटा टाइप को सेट किया है उसी तरह से आप यहाँ पे डाटा भर सकते हैं। तो हमने ये एंट्री कर लिया।
ओके, रेक्स देते हैं, पंद्रह हज़ार दे देते हैं। Okay, okay, it's like this, okay fine, यहाँ तक ही रखते हैं। अभी अप्लाई कर देते हैं इसको। तो अप्लाई करते ये पूछेगा ये चार एंट्री बनाना है, हाँ अप्लाई। तो ये हमारा डेटा एंट्री हो गया। तो यहाँ पे आके हम फिर से दोबारा जांच कर लेते हैं। ये DESC command क्या होता है कि इससे पता चलेगा कि इसमें कौन-कौन से कॉलम है और डिस्क्रिप्शन क्या है। तो अभी देखते हैं कि टेबल के अंदर क्या डेटा है। सो this is it. तो ये हम डेटा देख सकते हैं। सो धन्यवाद, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके काम में आया होगा।